हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम बात करेंगे कोरडेटा की। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, ये क्लासिफिकेशन की हुई है कोरडेटा की। कोरडेटा को क्लासीफाई किया गया है। एक तो होता है प्रोटोकोरडेटा, एक होता है you Chordata. Protochordata को हम लोअर कोरडेट्स बोलते हैं और you chordate को हम हायर कोरडेट बोलते हैं, ठीक है। और जो प्रोटोकोरडेटा होता है उसमें क्या डिफरेंस है, मतलब प्रोटोकोरडेटा और यूरोकोरडेटा में क्या डिफरेंस है। जो लोअर कोरडेट्स आते हैं उसको अगेन क्लासीफाई किया गया है। एक तो होता है इसमें यूरोकोरडेटा, एक होता है सिफेलोकोरडेटा। यूरोकोरडेटा का मतलब होता है notochord is found only in tail, मतलब इसमें क्या होता है कि जो नोटोकोड होती है ना वो वेल डेवलप्ड नहीं होती। और जो सिफेलोकोरडेटा होता है नोटोकोड एक्सटेंड इनटू सिफेलिक और हेड रीजन। इसमें क्या बताया कि जो यूरोकोरडेट होते हैं उसमें तो नोटोकोड क्या होता है उसकी टेल रीजन तक होती है, और सिफेलोकोरडेटा में वो नोटोकोड जब वो एक्सटेंड हो जाती है हेड रीजन तक, समझ गए। जो यूरोकोरडेट है उसमें नोटोकोड कहाँ पे प्रेजेंट है, ओनली इन टेल रीजन, और सिफेलोकोरडेट में क्या है, नोटोकोड एक्सटेंड इनटू सिफेलिक और हेड रीजन। उसके बाद बेटा जो वर्टिब्रेटा है उसको डिवाइड किया गया है अगेन टू टाइप में, एक होता है एगेंथा, एक होता है गैंथोस्टोमेटा। एगेंथा को, एगेंथा वो होते हैं जिसमें लैक ऑफ जा होते हैं, मतलब जिसमें जबड़े नहीं होते, और गैंथोस्टोमेटा वो होते हैं बियर जा, जिसमें क्या होते हैं, जबड़े होते हैं। उसके बाद जो गैंथोस्टोमेटा है उसको फिर से क्लासीफाई किया गया है अगेन। एक तो होते हैं इसमें पाइसिस, एक होते हैं टेट्रापोडा। जो पाइसिस हैं उसको बोल, पाइसिस जो होते हैं उनमें फिन्स होती हैं, और टेट्रापोडा में क्या होता है, लिम्स होती हैं। उसके बाद जो पाइसिस हैं उसको क्लासीफाई किया गया है कॉन्ड्रियोथीसिस और ओस्टियोथीसिस में, और जो टेट्रापोडा है जिसमें लिम्स होते हैं उनको क्लासीफाई किया गया है बेटा किसमें, एक तो एम्फीबिया, रेप्टाइल, एव्स, मैमिलिया। तो आप इसको ध्यान से देख सकते हैं कि जो कोरडेटा था उसको डिफाइन किया गया प्रोटोकोरडेटा, यूरोकोरडेटा के अंदर, और जो प्रोटोकोरडेटा उसको डिफाइन किया गया कोरडेटा और सिफेलोकोरडेटा में, और वर्टिब्रेटा को डिफाइन किया गया एगेंथा गैंथोस्टोमेटा में, और जो आपका गैंथोस्टोमेटा है उसको बियर्स ऑफ जा के बेस पे, ठीक है, जो एगेंथा है लैक ऑफ जा और गैंथोस्टोमेटा है बियर्स जा, इसको डिवाइड किया गया पाइसिस और टेट्रापोडा में। पाइसिस में फिन्स, फिशिस वगैरह आती हैं, इसको डिवाइड किया गया कॉन्ड्रियोथीसिस, ओस्टियोथीसिस में। टेट्रापोडा को डिफाइन किया गया लिम्स के बेस पे एम्फीबियन, रेप्टाइल, एव्स और मैमिलिया। अब हम वन बाय वन इन सारी चीज़ों को पढ़ेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ध्यान से देखिए, On the basis of cranium, vertebral column और pair of appendages, Chordata are divided into two group. Chordata को दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है। प्रोटोकोर्डेटा, प्रोटोकोर्डेटा जैसे हमने पहले पढ़ा था कि कोर्डेटा को डिवाइड किया गया दो ग्रुप में, प्रोटोकोर्डेटा और यूरोकोर्डेटा। जो प्रोटोकोर्डेटा उसको एक्रिनेटा भी बोलते हैं और यूरोकोर्डेटा को क्रेनिएटा भी बोलते हैं, ठीक है। आ, मतलब इसमें कुछ ब्रेन का सिस्टम होता है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। प्रोटोकोर्डेटा या Acraniata, these are also called non vertebrate और vertebrate chordates, sorry invertebrate chordates. ध्यान से देखिए बेटा, इसमें क्या लिख रखा है कि जो प्रोटोकोर्डेटा या एक्रेनिएटा होते हैं वो कौन से होते हैं, these are also called non vertebrate और इनवर्टिब्रेट कोर्डेट, जिसमें रीढ़ की हड्डी या वर्टिब्रल कॉलम नहीं होती, या इसको हम इनवर्टिब्रेट कोर्डेट बोलते हैं। उसके बाद लिखा है कि ऑल are marine, ये जितने भी इसके मेंबर हैं सारे के सारे मरीन वाटर में पाए जाते हैं। These are primitive chordates, vertebral and pair appendages, exoskeleton and head are absent. इसको प्रिमिटिव कोर्डेट बोलते हैं, मतलब इनका इतिहास काफ़ी पुराना रहा है। वर्टिब्रल और pair of appendages, exoskeleton, head इसमें क्या रहता है, अब्सेंट होता है। यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल ऑर्गेनिज्म होते हैं ये। रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल और सेक्सुअल टाइप में देखा जाता है। No true jaw are formed, respiration by pharyngeal gill slits या क्लिफ्ट। और इसमें लिखा गया कि heart and kidney are absent, larva stage are present. तो बेटा ये किसके करैक्टर थे, प्रोटोकोर्डेटा के, जिसको हम एक्रिनेटा भी बोल सकते हैं। उसके बाद अगर हम यहाँ पे डिस्कस करें तो आगे हम इसके जो सब फाइलम थे, आ, इसके सब फाइलम कौन कौन से हैं प्रोटोकोर्डेटा के, क्योंकि प्रोटोकोर्डेटा हमने पीछे पढ़ा, अब उसके सब फाइलम आ जाते हैं, यूरोकोर्डेटा या ट्यूनिकेटा या सिफेलोकोर्डेटा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, यूरोकोर्डेटा या ट्यूनिकेटा का। Notochord is found only in tail of the larva stage, hence called urochordates. इनको यूरोकोर्डेट इस, इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें जो नोटोकॉर्ड होती है आ, वो इसके सिर्फ टेल रीजन में पाई जाती हैं। These are also called tunicata because their covering is made up of tuni tunicin, मतलब एक तरीके का सेलुलोज होता है। इसको हम ट्यूनिकेटा क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसकी जो आउटर मोस्ट कवरिंग है वो ट्यूनिसिन की बनी होती है, मतलब एक तरीके का क्या होता है, सेलुलोज होता है। कॉमनली कॉल्ड सी स्क्वेट, एक प्रकार का जो खोल होता है या जो एक तरीके का गोघा होता है उसको हम बोल सकते हैं ये एक समुद्री जीव की तरह दिखाई देगा, तो commonly called sea squirt. Solitary, colonial, fixed और प्लेजिक, ये इसकी कुछ आ, बोल सकते हैं ये एक पर्टिकुलर प्लेस के ऊपर क्या रहता है, काफ़ी लंबे टाइम तक वहीं पे रहेगा या वहीं पे ये आ, ग्रो करता है। सोलेटरी, कॉलोनियल और फिक्स्ड इसकी कुछ पोजीशन होती हैं। उसके बाद बताया गया है कि absence of both notochord and vertebral column in adult, presence of many gill slit in the pharynx, मतलब presence of many gill slits इसके अंदर होते हैं। ब्लड सर्कुलेटरी ओपन टाइप का होता है, एलिमेंट्री कनाल यू शेप की होती है, feeding in ciliary filter feeding type होता है, feeding is ciliary filter feeding type. Alimentary canal क्या होती है, यू शेप की होती है, फीडिंग कुछ सिलेरी फिल्टर मूवमेंट होती है उसके ज़रिए करते हैं, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होती है, और ये एनिमल्स कैसे होते हैं, बाइसेक्सुअल टाइप के, ठीक है। और ये इसके कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, एसिडिया, शल्पा और डोलियोलम। उसके बाद अब हम बात करेंगे इसकी जो सेकंड टाइप थी, यहाँ पे देख सकते हैं आप सिफेलोकोर्डेटा। तो सिफेलोकोर्डेटा में आप यहाँ पे देख सकते हैं, सिफेलोकोर्डेटा में the animals including this subphylum are mostly stationary and sessile but they are swim freely in sea. जो सिफेलोकोर्डेट्स होते हैं उनके जो एनिमल्स होते हैं वो मोस्टली क्या होते हैं, स्टेशनरी होते हैं या सिसाइल एक ही पर्टिकुलर प्लेस के प्लेस पे ही रहेंगे, but they are the swim freely in sea. मतलब ये सिसाइल या फिर स्टेशनरी एक ही पॉइंट पे क्या रहेंगे, चिपके रहेंगे। और इन्होंने बताया भी है कि but they are the swim freely in sea, समुद्र में या पानी में ये क्या होते हैं, कुछ फ्रीली मूव भी करते हैं। बॉडी स्मॉल फिश लाइक और लेटरली फ्लैट होती है। Adult are notochord extend from head to tail, adult में नोटोकॉर्ड इसमें एक्सटेंड हो जाती है हेड से टेल तक। उसके बाद pair of appendages lacking median fin present होती है। एक्सक्रीशन प्रोटोनेफ्रिडिया से करते हैं या कुछ फ्लेम सेल से करते हैं। Nerve cord dorsal tubular without ganglia and brain, जो नर्व कॉर्ड होती है वो डोर्सल साइड पे होती है, ट्यूबुलर होती है, विदाउट गैंग्लिया और ब्रेन, ये सारी चीज़ें इसमें क्या रहेगी, अब्सेंट होगी। सेक्स इसमें सेपरेट होगा, देख सकते हैं आप लोग कुछ लास्ट लाइनों में सेक्स सेपरेट है। Gonad numerous and metamerically repeated होता है। This is only protochordates with all basic chordates structure. ये ओनली एक ऐसा प्रोटोकॉर्डेट्स है जिसकी बेसिक स्ट्रक्चर किससे मिलती है, कॉर्डेट से। सर्कुलेटरी सिस्टम वेल डेवलप्ड होता है, क्लोज्ड होता है, हार्ट अब्सेंट होता है। प्रेजेंस ऑफ व्हील ऑर्गन, इसमें मतलब जो माउथ होता है, ठीक है, जिसको हम बोल सकते हैं मुलेरियन फ्लैजिलेटेड ऑर्गन, मतलब इसका जो माउथ होता है वो व्हील ऑर्गन की तरह दिखाई देगा।
और फर्टिलाइजेशन इसमें कैसी होती है, external, uh, in sea water. Development कैसा होता है, डायरेक्ट। और एग्जाम्पल आप पढ़ सकते हैं इसका क्या है, एम्फियोक्सिस। तो बेटा आज हम लोगों ने किस चीज़ के बारे में डिस्कस किया, कोरडेटा के बारे में। और कोरडेटा में हमने प्रोटोकोरडेटा और उसके टाइप यूरोकोरडेटा और सिफेलोकोरडेटा को डिस्कस किया, सिर्फ इतने वाले रीजन को, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट वीडियो हम यूरोकोरडेटा के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you very much.